हेलो वीवर्स आज दिखाएंगे चार्जिंग पीन कैसे चेंज करें चार्जिंग पीन चेंज करने का तरीका देखिए यह जो हमारा एक बॉड है यह बॉड के जो चार्जिंग पीन है चार्जिंग पीन खराब हो गया है तो ठीक है हम यह चार्जिंग पीन को क्या करेंगे अभी होट गान देकर नीच से हीट देंगे देखिए जो बोड है बोड के नीचे हम हीट देकर हम चार्जिंग पीन को उठाएंगे इसके बार जो चार्जिंग पीम विए इसके वादे जो चार्जिंग पीन यहाँ पर जहाँ पर था वह पर देखिए हम तातल देकर हम जगाँ क्लीकर ना चाहिए हां यहां हम रोजन लेकर इस तकल देकर ओ जो चार्जिन पीन का जो बोर्ड जहां के हैं उहां पर हम क्या करेंगे रोजन देकर क्लीन अध्याश आत तो थोड़ा रहां दिकार ओ जो पाउज़ पॉइंट है पिन की अच्छी तरह से हम clean कर लेंगे हां देखिए हम पांच पिन को clean कर रहे रहिए मतलब और जो पाच पीन है बिच्पीन के यह रांग देकर हओ delta लिया है इसलिए चाहर पीन पीन को हम अच्छी तरह हो एधी तरह से साध्जन नच्एए इसलिए हमिं कर लिया हां तो दिखिए चर्जिंग है पीन को हम अच्छी तरह से दिखिए पीन को थोड़ा रांग और रजन से थोड़ा सोल्डरिंग कर लेना चाहिए वागर ये सोल्डरिंग नहीं करने से वहाँ पर ठीक ठाक नहीं लगेगा तो देखिए हम जैसे दिखाते हैं ऐसे ही करना ठीक है अभी भी वोड़ चार्जिंग पीन को हम सोल्डरिंग कर लेते हैं आच्छा सोल्डरिंग कर लिया सोल्डरिंग करने के बाद हम क्या करेंगे और जो बोड़ है और बोड़ के ठीक ठाक से रख लिया एक चीज धेन देना चाहिए जो बोड़ है ना और बोड़ के जो कीपैड है कीपैड जो पात्ता होता है पात्ता को हम क्या करेंगे यह जो पात्ता को निकलना चाहिए मगर ओ जो पात्ता से हीट देने से पात्ता जल जाता है तो क्या करेंगे वो पात्ता को हटा लिया आभी भी क्या करेंगे यह जो चार्जिंग पीन है वो बोड़ के उपर सही जगा से रख दिया रख देने के बाद हम क्या करेंगे होट गान से नीचे से हीट देना चाहिए हम दिखिए होट गान से नीचे से हीट दे दिया नाट गन से नीचे से हीट दे कर हम लगा दिया एक काम करने चाहिए वो जो हीट देने का टाइम एच चार्जिंग पीन थोड़ा दबा के रखना है अगर वो जो पीन होता है पीन अच्छी तरह से सट जाएगा ठीक है तो दिखिए पीन सट गया उसके बाद हम क्या करेंगे यह जो पीन लगाया है यह पीन को वह पर थोड़ा पेस्ट में लग गया इसके लिए हम क्या करेंगे वो जगा को हम थीना देकर वास्ट कर लेना चाहिए तो देखिए अभी भी वह जो पीन पाच पीन लग गया तो तताल देकर वह पीन को थोड़ा सोल्लरिंग करने चाहिए तो क्या होगा वह पीन सोल्लरिंग करने से अच्छी तरह से पीन शट जाएगा देखिए यह पीन पाच पीन को सोल्लरिंग कर दिया उसके बाद हम थीना देकर क्लीन करने ना चाहिए हाँ देखिए हम थीना दे दिया उसके बाद एक को क्लीन कर लिया हाँ क्लीन करने के बाद हम क्या करेंगे यह पीन को हम हम च्रि चर्जिक करेंसा ही तरह इसे लगां के नदे जैए तो हम क्या करेंगे चार्जिघ पींग हम लगा लेंगे थिख्या चार्जर लगाएंगे चालल लगाने के बाद मेंट्र है मेटा DCB 10 DCB 10 पे रखकर यह जो हां तो बैटरी कनेक्टर पे लगाने से दिखिए बोल्टेज दिखा रही है मतलब कनेक्टर सही पे लगा है तो अभी भी बैटरी लगा के हम charger लगा के देखना है चार्ज होता के नहीं तो देखिए हाँ चार्ज हो रही है अच्छी तरह से चार्ज हो रही है सब को हमारा रिक्वेस्ट है हमारा अजय चैनल है सब्सक्काइब करना